नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं Bihar Bhumi Survey 2024 के बारे में। इसका जो है ऑनलाइन शुरू हो चुका है और आप सबको पता है सर्वे भी स्टार्ट हो चुका है। सभी जिला में जो है सर्वे को शुरू कर दिया गया। सर्वे का प्रोसेस क्या है सबसे पहले हम समझेंगे, इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। आप दो तरीके से सर्वे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, भाग ले सकते हैं। एक आप ऑनलाइन माध्यम से और दूसरा ऑफलाइन माध्यम से। अगर आप अपने गांव में नहीं है, मान लीजिए बहुत से ऐसे केस है जो लोग गांव में नहीं रहते हैं, सालों साल से जो है विदेश रहते हैं या किसी दूसरे शहर में रहते हैं, तो उनको भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको भी ऑनलाइन यहाँ पे मौका मिल रहा है सर्वे में भाग लेने का। पूरा प्रोसेस हम बताएंगे, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे सर्वे में भाग लेने के लिए, क्योंकि देखिए सर्वे होना बहुत ही जरूरी है। अगर आप सर्वे में भाग नहीं लेते हैं ना, फिर भी आपका सर्वे होगा, लेकिन हो सकता है कि आपका जमीन थोड़ा सा कम हो जाए, चौहद्दी में गड़बड़ी हो जाए या किसी दूसरे के नाम से जमीन चला जाए, और जब आप नहीं रहेंगे तो आपत्ति भी नहीं देख पाएंगे, आपत्ति भी नहीं दवा कर पाएंगे। देखिए ऐसा नहीं है कि आपका जमीन दूसरे के पास चला जाएगा, जा सकता है, लेकिन आपको जो है ना तीन तीन मौका मिलेगा कि आप आपत्ति दर्ज करिए कि कैसे उसका हो गया, समझ रहे ना। तो ये भी बहुत सारी प्रक्रिया है, ऐसा भी नहीं है। बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे हैं कि सर्वे में नहीं भाग लेंगे तो आपका जमीन दूसरे का हो जाएगा, ऐसा कैसे हो सकता है? इसका अलग अलग प्रक्रिया है। लेकिन हाँ, सर्वे में भाग लेना आपको बहुत ही जरूरी है। आप जो है जमीन का रसीद नहीं कटा रहे हैं सालों साल से, या जो है दूसरा कोई जमीन दूसरे का बेच दे रहा है, ये तमाम जो है प्रॉब्लमें आ रही है आजकल बिहार सरकार के पास। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए सर्वे जो है स्टार्ट किया गया है। सर्वे से ये चीजें होगी कि जो भी प्रेजेंट में रैयत है, जैसे मान लीजिए दादा परदादा आपके जो है जमीन चला रहे थे, वो मर गए दादा परदादा, अब आप प्रेजेंट में मालिकाना हक रखते हैं, लेकिन आपके नाम से रसीद नहीं कटता है, आपके नाम से जो है कोई भी यहाँ पे रसीद नहीं कट रहा है, आपके नाम से जमाबंदी नहीं है, तो फिर आप जमीन बेच भी नहीं सकते हैं। कई बार ऐसा प्रॉब्लम हो देखा गया है कि जमीन दूसरे किसी का है, बेच कोई और रहा है, यही प्रॉब्लम होता है। इसी को लेकर जो है, जैसे मान लीजिए आप जो है दो भाई हैं, दोनों का आधा आधा हिस्सा हुआ, एक भाई गया आपका पूरा जमीनें बेच दिया, क्या होगा? दिक्कतें होगी, समस्या होगी। तो इसीलिए सर्वे जरूरी है। सर्वे कराने का फायदा यही है, बिहार सरकार सर्वे इसलिए करा रही है कि नक्शा जो है कायम हो, नया नक्शा बदले, जो भी प्रेजेंट में रैयत है, जो प्रेजेंट में खेत को जोत रहे हैं या बो रहे हैं, उनका जो है नाम वहां पे कायम हो, ताकि वही अपना जमीन बेच सके जिनका उनका हिस्सा बन रहा है, जितना उनका हिस्सा बन रहा है। तो यही इसलिए सर्वे जरूरी है। देखिए सर्वे आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक सर्वे आप ऑफलाइन कर सकते हैं, मतलब सर्वे का आवेदन जो है आप सर्वे नहीं करेंगे, बिहार सरकार करेगी, आपको भाग लेना है, आपको आवेदन देना है सर्वे के लिए, समझ रहे ना। अगर आप आवेदन नहीं भी देंगे ना फिर भी आपका सर्वे होगा, ये आपको बिल्कुल टेंशन। लेकिन भाग लेंगे तो मैंने बताया ना कि दूसरे किसी का जमीन जो है कहीं कम ना हो जाए या जमीन दूसरे के नाम से ना चढ़ जाए। हालांकि आगे चल के उसका भी प्रक्रिया अगर गलती से चढ़ भी जाता है ना सर्वे में गलती से, तो आप अपने नाम से करा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, भाग दौड़ करना पड़ेगा। तो आसान तरीका यही है कि सबको जो है सर्वे में भाग लेना बहुत ही जरूरी है। अगर आप सर्वे में भाग नहीं लेते हैं तो ये सब समस्या आपको हो सकती है, कोर्ट का चक्कर काटना पड़ सकता है। अगर मान लीजिए थोड़ा सा जमीन कम पड़ गया आपका, समझ रहे हैं, मान लीजिए था बीस कट्ठा, आपका अठारह काठा हिस्सा में मिल गया, फिर दिक्कत हो जाएगी ना, फिर आप कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाना चले जाएंगे, समझ रहे ना। तो ये सारी दिक्कतें ना हो, इसलिए आपको जो है सर्वे में भाग लेना बहुत, बहुत ही जरूरी है। सबसे पहले हम समझते हैं कि सर्वे आपको कैसे कराना है। सर्वे आप दो तरीके से कराएंगे। एक, आप सर्वे जो है ऑनलाइन माध्यम से करा सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, ये जो है Official Website है D L R S dot Bihar dot G O V dot in. यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक, अ, बिहार विशेष सर्वेक्षण, अ, संबंधित सेवाएं, आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है बहुत सारे जो है बटन्स देखने को मिल जाते हैं। इस बटन्स का अलग-अलग उपयोग है। पहला है, आप अपने ग्राम और शहर में विशेष सर्वेक्षण की स्थिति को देख सकते हैं कि आपके यहाँ सर्वेक्षण शुरू हुआ कि नहीं, मतलब सर्वे शुरू हुआ कि नहीं हुआ। दूसरा है कि आप जो है खुद से स्वयं घोषणा करेंगे कि स्वयं घोषणा आप करेंगे कि मेरे पास इतने सारे जमीन है, मैं इसके मालिकाना हक रखता हूं, यहां से आप इसके लिए आवेदन करेंगे। अब देखिए, इसमें दो ही जो है आवेदन का खेल है। पहला एक जो है वंशावली बनाने वाला, दूसरा जो है प्रपत्र टू, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए ये आपका वंशावली है। सर्वे में भाग लेने के लिए दो ही जो है फॉर्म सबसे ज्यादा यूज हो रहे हैं, एक वंशावली और दूसरा जो है ये प्रपत्र टू। प्रपत्र टू को आप देखेंगे तो यहाँ पे इसको आपको भर के देना होगा। मैं अभी आपको बहुत ही आसानी भाषा में इसको समझा दूंगा ये कैसे भरना है। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, रैयत द्वारा स्वामित्व या धारित भूमि का स्वयं घोषणा पत्र। मतलब क्या कि आप खुद से जो है ये घोषणा कर रहे हैं कि मैं जो है इस जमीन का मालिक हूं, मैं जो है इस जमीन का रैयत हूं, मैं खुद जो है ये डिक्लेरेशन दे रहा हूं। कोई आपको कर्मचारी के पास नहीं जाना है, कोई आपको जो है किसी से, अ, सीओ से कहीं कुछ नहीं साइन करवाना है। आपको ये फॉर्म भर के जो है खुद से जो है क्या करना है, जमा करना है सर्वे में भाग लेने के लिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं। अब ये कैसे भरना है इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। अगर कोई मान लीजिए संयुक्त परिवार है, मान लीजिए एक पिता के दो बच्चे हैं, संयुक्त हैं, बंटवारा नहीं हुआ है, तो वो कैसे भरेंगे। अगर मान लीजिए एक पिता के दो पुत्र हैं, दोनों अलग-अलग बंटवारा हो चुका है, तो वो कैसे फॉर्म को भरेंगे, इसकी भी हम जानकारी यहाँ पे आपको देने वाले हैं। पहले आपको समझाते हैं कि ऑनलाइन आप कैसे सर्वे में भाग ले सकते हैं। तो मैं अगेन जो हूँ यहाँ पे आ चुका हूं। जब इसका आएगा ना बारी तो हम आपको समझा देंगे कि इसको कैसे भरना है। फिलहाल देखिए ऑनलाइन पार्टिसिपेट करने के लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, और ये भी जो फॉर्म आप प्रपत्र टू देख रहे हैं या वंशावली देख रहे हैं, इसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे बिहार विशेष सर्वेक्षण संबंधित सेवा, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जो ना रैयत द्वारा स्वामित्व या धारित भूमि की स्वघोषणा हेतु प्रपत्र, इस पे आप क्लिक करेंगे। मैं पहले ऑनलाइन बताता हूं कि ऑनलाइन आप सर्वेक्षण में कैसे भाग ले सकते हैं। तो सब इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपना जो है नाम लिखना है, जो भी आपका नाम है वो अपना नाम लिखेंगे। मान लीजिए रैयत का नाम मान लीजिए दीपक कुमार है, लिख दिए। यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है चूज करेंगे। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ पे आधार नंबर लिखेंगे और ईमेल आईडी आपके पास ऑप्शनल अगर है तो दीजिए, वरना इसे छोड़ेंगे। और यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल नंबर पे आपको क्लिक करना है। वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपके मोबाइल पे तुरंत एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे आपको लिखना है, जो भी आपका ओटीपी प्राप्त होता है फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे आप जो लिख देंगे और उसके बाद से यहाँ पे आपको जो है वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको इस तरह से फॉर्म खुल जाता है। अब यहाँ पे देखिए, अगर आप ऑनलाइन भरेंगे तो भी आपको ये वाला आवेदन फॉर्म यहाँ पे अटैच करना है। देखिए यहाँ नीचे में है ना, ये आपको आवेदन फॉर्म अटैच करना है, ठीक है ना। प्रपत्र टू एंड थ्री वन भी आपको यहाँ पे अटैच करना। थ्री वन यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये आपका थ्री वन है जो कि आपका वंशावली है। थ्री वन देख रहे हैं ना, वंशावली है। तो इसी का दो मेन काम है आपको जो है ना यहाँ पे पार्टिसिपेट करने का, मतलब इसमें भाग लेने का, सर्वेक्षण में भाग लेने का। तो यहाँ पे आपको अटैच करना है, दोनों को मर्ज करके तीन एमबी में आपको अटैच करना है। अगर आपके पास मैक्सिमम आवेदन फॉर्म है, जैसे कि क्या है ना कि यहाँ पे जो है ना लिमिटेड दे रखा हुआ है कॉलम की संख्या, तो आप मान लीजिए बहुत से जगहों के पास जो है खाता खेसरा पचास तीस होता है तो इसमें अटेगा नहीं, तो आपको बहुत सारा ये फॉर्म जो है प्रपत्र थ्रू भरना होगा। मान लीजिए यहाँ पे पांच भर दिए, फिर अगले फॉर्म में दस भर दिए, फिर अगले फॉर्म में बीस भर दिए, ऐसे करके आपको भर के पूरा कंप्लीट कर लेना है। और एक कॉपी अपने पास रखना है, एक कॉपी यहाँ पे अटैच करना है, समझ रहे ना। तो यहाँ पे कैसे भरना है समझिए, ऑनलाइन, एक ऑफलाइन भी मैं बताऊंगा, उसका भी अलग तरीका है, आप समझ लीजिएगा तो वो भी आप कर सकते हैं। पहले यहाँ जिला चूज करेंगे कि किस जिला में आपका जमीन है, उसके बाद यहाँ पे आपको सर्कल बताना है किस सर्कल में आपका जमीन है। फिर यहाँ पे आपको बताना है मौजा, मौजा यहाँ पे देखिए, ये देखिए नंबर भी लगा हुआ है बगल में मौजा का। अगर आप ये फॉर्म भर रहे हैं, आपको मौजा नहीं मिल रहा है, देखिए यहाँ पे मौजा भी भरना, हल्का नंबर भी भरना है, ये आपको नहीं मिल रहा है तो ये आप इसी से निकाल के भर सकते हैं यहाँ से, ठीक है ना। तो जो कि यहाँ पे नंबर लिखा, तो आप ये चूज करेंगे, मान लीजिए हमने ये चूज किया। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, खाता लिखना है, खेसरा लिखना है और होल्डर नेम, मतलब वो जमीन किसके नाम से है, और ऐड मोर होल्डर्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे वो ऐड हो जाएगा। और भी तमाम जो भी खाता खेसरा है बारी बारी से आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। एक समय में केवल एक खाता दर्ज किया जाएगा। पहली प्रविष्टि के बाद एक से अधिक खाता खेसरा प्रविष्ट के लिए ऐड मोर बटन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे जो है ऐड करना है। तो ऐसे आप मैक्सिमम जितना आपके पास खाता खेसरा है यहाँ पे जो है आप क्या करेंगे, रैयत द्वारा स्वामित्व या धारी भूमि के सर्वे घोषणा वंशावली हेतु प्रपत्र आप यहाँ पे भरेंगे। जैसे आप ये भर देंगे, आपका ऑनलाइन जो है डाटा क्या हो जाएगा, चला जाएगा। जो भी इनके ऑफिसर हैं आपके एरिया में जो ऑफिसर बनाए गए हैं उनके पास क्या हो जाएगा, ये डाटा जो है चला जाएगा। अब जैसे ये डाटा चला जाएगा फ्रेंड्स, जो बंदोबस्त कार्यालय बनाए गए हैं हर एक अंचल कार्यालय में, जितने भी 536 कार्यालय हैं पूरे बिहार में, पाँच सौ छत्तीस अड़तीस होगा, तो वहां पे आपका जो है ये डाटा चला जाएगा। अब वो आपका आवेदन प्राप्त हो चुका है, आप क्या करेंगे, अब आप वेट करेंगे कि कब एक्चुअल में आपके एरिया में आकर वो लोग जो है आपके जमीन को वेरीफाई कर रहे हैं। सर्वे जो है ना हर एक जमीन पे जा जाके होता है, तो वहां पे भी आपको रहना जरूरी होता है। अगर मान लीजिए आपने यहाँ पे आवेदन कर दिया, आवेदन तो कर दिए, लेकिन जब एक्चुअल में जहां जमीन है वहां जो है ऑफिसर्स जाते हैं, अमीन जाता है, तमाम लोग जाते हैं और गांव के भी बहुत सारे लोग रहते हैं, वो जाते हैं उस जमीन पे एक्चुअल में जाके और बोलते हैं कि ये जमीन किसका है और इसका जो है डॉक्यूमेंट्स दिखाया जाए, आवेदन दिखाया जाए, और उसके बाद से उसको जो है वहां पे मैपिंग होती है और नक्शा में उसे ऐड कर लिया जाता है। तो ये प्रोसेस वहां पे चलता है। तो इसमें भी आपको भाग लेना जरूरी होता है जब आपका वहां पे सर्वे में एक्चुअल होता है। तो आप देखिए ऑफलाइन भरे या ऑनलाइन भरे, अगर ऑनलाइन भरते हैं तो भी आपको ये आवेदन फॉर्म भरना है और ये भरना है, और ऑफलाइन भरेंगे तो आपको यहाँ पे ये भी और ये ये सब जो है एक साथ भर के और ले जाके जहां कैंप लग रहा है वहां जमा करना है, या जो हर एक कार्यालय में बंदोबस्त कार्यालय बनाए गए हैं वहां भी आप जाके जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन अगर मान लीजिए आप कर देते हैं वो अति उत्तम है। अगर आप ऑफलाइन में ले जाके जमा करेंगे ना, मान लीजिए आप प्रपत्र टू भर दिए और ये वंशावली भर दिए, दोनों भर के आप ले जाके जैसे ही जो है कार्यालय जो है वहां बनाए गए ऑफिसेज या जहां आपका कैंप लग रहा है गांव गांव में वहां आप जमा कर देते हैं, तो वो लोग भी लाके यहीं से ऑनलाइन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहीं से क्या करेंगे वो लोग भी ऑनलाइन करेंगे। उनका ऑपरेटर होगा, उनका अपना आदमी होगा, वो लोग क्या करेंगे, ऑनलाइन करेंगे। समझ रहे ना? तो ये जरूरी है, आप चाहे तो ऑनलाइन भी भर सकते हैं, आप चाहे तो ऑफलाइन भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जब भी आप ऑफलाइन जो है कैंप में जमा करें तो दो कॉपी लेकर जाएं, एक कॉपी अपने पास रख ले साइन करवा के और एक उनको दे दे। इससे क्या होगा कि ये पता चलेगा कि आपने पार्टिसिपेट किया हुआ है कहाँ पे, तो आपने जो है इसके लिए सर्वे के लिए जो है आपने आवेदन दे दिया है। अगर जमीन में कुछ भी गड़बड़ी होती है तो आप क्लेम कर सकते हैं कि नहीं, मैंने देखिए यहाँ पे अपना जो है दावा यहाँ पे दिया था कि ये मेरा इतना सारा जमीन है, इतना उसमें रकबा है, ये सब चौहद्दी है। तो ये आप क्या कर सकते हैं, आपत्ति दर्ज कर सकते हैं अगर आपकी गड़बड़ी पाई जाती है तो आपके जमीन के अंदर, समझ रहे हैं ना। तो ये सारी चीजें, तो यहाँ से आप ऑनलाइन कर देंगे। जब यहाँ पे सब चीज हो जाएगा इसको बस आपको सेव कर देना है। पीडीएफ कैसे बनाना है समझ लीजिए। आप यहाँ पे गूगल में जाएंगे, लिखेंगे ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर, यहाँ जाएंगे, आप कोई भी वेबसाइट ओपन कर सकते हैं, बहुत सारे वेबसाइट आएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये मेरा जो एक फाइल है और ये भी एक मेरा फाइल है, ठीक है ना। हम दोनों के यहाँ चूज करेंगे और यहाँ पे कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है ना। अब कन्वर्ट करने के बाद से देखिए पीडीएफ में कन्वर्ट हो रहा है। हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे अटैच कर देंगे जो भी हमारा यहाँ पे आ रहा है। ये देखिए हमारा ये पीडीएफ डाउनलोड हो गया, हमारा डाउनलोड भी हो गया। हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है इसको अटैच करके यहाँ चूज करके सेव कर देंगे। तो इस तरह से आप इसे जो है ऑनलाइन प्रपत्र को भर के जमा कर सकते हैं। अब ऑफलाइन अगर जमा करते हैं तो जहां भी आपका कैंप लग रहा है, गांव-गांव में कैंप लग रहा है, वहां पे आप जाके जो है क्या कर सकते हैं, इस आवेदन फॉर्म को प्रपत्र टू को और वंशावली को जमा कर सकते हैं। तो यही दो तरीका है आपका जो है सर्वे में भाग लेने का। इसके अलावा कोई आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स लगाने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, अब बात आती है कि इसके साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स भी आपको अटैच करना है। तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैं आपको समझाता हूँ। पहले मैं आपको ये फॉर्म भरना बताता हूँ। ये फॉर्म जो भी भरा जाएगा वो कैसे भरा जाएगा। देखिए, सपोज मान लीजिए कोई जेड व्यक्ति है, यहां आप देखेंगे स्क्रीन पे, और उसका दो पुत्र है ए और बी। अगर वो संयुक्त है, संयुक्त मतलब क्या कि उसका बंटवारा नहीं हुआ है, समझ रहे ना, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे अपना इस तरह से जो है हिस्सेदारी लिखेगा। यहाँ लिखा रैयत का नाम, सह हिस्सेदारी का नाम एवं अंश, अगर कोई हो तो उसका पिता का भी नाम यहाँ लिखना है। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे ए का नाम लिख दिया और उसका अंश क्या हो गया एक बटा दो, क्योंकि यहाँ पे दो भाई है तो एक बटा दो होगा, तो एक बटा मैंने दो लिख दिया। पिता का नाम यहाँ पे आपको लिख देना, मैंने जेड लिख दिया। उसका अस्थायी पता क्या है यहाँ पे हम क्या करेंगे लिख देंगे, दो दो कॉलम यूज करते हुए भी आप लिख सकते हैं अगर छोटा पड़ रहा है तो। फिर खाता लिखेंगे, फिर खेसरा लिखेंगे, फिर रकबा डेसिमल में या एकड़ में लिखना। चौहद्दी उसका क्या है, जैसे आप पूरब में, पश्चिम में, उत्तर में, दक्षिण में कौन कहाँ है आपको लिखना है, जैसे कि कोई भी है उसको लिखेंगे। किस प्रकार का जमीन है उसको बताएंगे, जैसे कि अलग अलग प्रकार का जमीन होता है। शेष छोड़कर लगान, कितना लगान निर्धारित किया गया है, अगर ये पता है तो लिखे, वरना छोड़ सकते हैं। जमाबंदी संख्या आप ऑनलाइन निकाल सकते हैं या आपके पास रसीद के ऊपर जमाबंदी संख्या होता है उसे भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पे भूमि का दावा का आधार या दान क्रय बंदोबस्त किस प्रकार का भूमि है, जैसे कि आप देख सकते हैं उत्तराधिकार है, जैसे आपके दादा परदादा का जमीन रहा है तो उसे आप यहाँ पे लिख देंगे उत्तराधिकार। दान में मिला है उसे लिखेंगे, क्रय में मिला है क्रय में, बंदोबस्ती है तो बंदोबस्ती वाला जमीन बंदोबस्ती यहाँ लिख देंगे। अभियुक्त अगर कोई है, मान लीजिए कि इस, इस जमीन के ऊपर कोई मान लीजिए केस फौजदारी है, सिविल कोर्ट में या कहीं भी कोर्ट में आपका जो है उसका केस चल रहा है, तो उसके बारे में आप यहाँ लिख सकते हैं कि कोर्ट का फैसला से मिला है या कुछ भी जो भी है मैटर नहीं है तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं। तो जो जो चीजें यहाँ पे मांगी है वो बिल्कुल आप आसानी तरीके से भर देंगे। फिर इसी तरह से क्या करेंगे, बी का जो है यहाँ पे नाम लिखेंगे जो रैयत है, अंश एक बटा दो पिता जो है उनका लिखेंगे और उनका जो यहाँ पे क्या करेंगे स्थायी पता और यहाँ पे खाता खेसरा ये सब आपको लिख देना है। अगर मान लीजिए सपोज यहाँ पे दोनों बंटवारा कर चुके हैं, मतलब ए अलग हो चुका है, बी भी अलग हो चुका है, तो यहाँ पे ए अपना अलग भरेगा और बी भी अपना अलग भरेगा, ये नहीं कि दोनों यहाँ पे अपना दिखाएंगे। तो ऐसे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे अपना जो है भरना है। तो इस तरह से क्या करेंगे, आप प्रपत्र टू को भरेंगे। देखिए अगर आपको ज्यादा दिक्कत हो रही है तो जब आपके गांव में कैंप लग रहा है तो उस कैंप में पार्टिसिपेट करेंगे ना तो इसको अच्छे से भरना आपको बताया जाएगा, क्योंकि ये सालों साल तक चलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, पूरे एक साल से डेढ़ साल समय लगेगा पूरा सर्वेक्षण कंप्लीट होने में, सर्वे कंप्लीट होने में। तो आपको क्या करना है ना, इसको बिल्कुल जो है आ, मतलब आसानी से भरना है, ये नहीं कि बहुत जल्दीबाजी में, इसका कोई अंतिम तिथि नहीं है, आप आसानी से भरेंगे और अपना जो है इस प्रपत्र को भरेंगे। तो इसे ही आपको भरना है। अगर आपके मान लीजिए बहुत सारा खाता खेसरा है, बीस पच्चीस है, तो ऐसा ऐसा फॉर्म आपको जो है ना बीस पच्चीस को लेना होगा या दस को लेना होगा, मतलब जितना में अट जाए उतना आपको लेना होगा और लेकर भर के जो है आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, जमा करना होगा। जमा आप जो है कैंप में भी कर सकते हैं या जो अंचल कार्यालय में बनाए गए हैं इसके लिए अलग से ऑफिसेज वहां जमा कर सकते हैं। और यहाँ पे तिथि स्थान भी लिखना है, ध्यान रहे। यहाँ पे अपना हस्ताक्षर करता है हस्ताक्षर, अंगूठा का निशान, अंगूठा का निशान, मोबाइल आधार जरूर मेंशन करना है, क्योंकि आपको कॉल भी आ सकता है कि आइए हम आपके जो है एक्चुअल भूमि पे आके सर्वेक्षण कर रहे हैं, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर देना जरूरी होता है। मान लीजिए आप कहीं और हैं और ऑफिसर सब आपके एक्चुअल भूमि के पास पहुंचा चौहद्दी वगैरह क्लियर करने के लिए, देखने के लिए, वेरीफाई करने के लिए, तो आपको वहां पे बुलाया जा सकता है। मोबाइल नंबर दिए रहेंगे तभी तो आपको फोन जाएगा, अब आपके घर पे कैसे जाके बनाएगा, तो ये सब आपको भरना है। यहाँ पे राजस्व ग्राम का नाम, थाना का नाम, हल्का का नाम, पुलिस थाना, अंचल और जिला, ये सब आपको भरना होगा। अच्छे से इसे भर लीजिएगा, ठीक है ना। तो इसे आप बोलिएगा तो हम अलग से एक वीडियो बना देंगे कैसे आपको भरना है।
क्योंकि मैं इस वीडियो में जो है उतना ही बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे सत्रह मिनट का ऊपर वीडियो बन चुका है, तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है लिमिटेड समय है। मैंने आपको ओवरऑल समझा दिया कि एक्चुअल में भाग कैसे लेना है भूमि सर्वेक्षण में और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेंगे। अब यहाँ पे ये भी आपको भरना है वंशावली, वंशावली के ऊपर हम अलग से वीडियो लेकर आ जाएंगे, क्योंकि इसके ऊपर भी अलग से समझाना होगा कि कैसे आपको भरना होगा। अलग अलग कंडीशन हो सकता है, किसी के तीन पुत्र है, किसी के चार पुत्र है, किसी के पांच है, तो कैसे कैसे आपका वंशावली बनेगा, क्या क्या मान्य होता है, ये पूरा हम अलग से जो है आपको बता देंगे, ठीक है ना। तो ये दोनों फॉर्म मेन है, यही दो फॉर्म आपके भरे जा रहे हैं। ऑनलाइन भरेंगे तो उसी को आपको जो है भर के ऑफलाइन में यहाँ चूज करके अपलोड करना होगा, सेव करना होगा। ऑफलाइन भर रहे हैं तो आप ऑफलाइन कैंप में जमा करेंगे या कार्यालय में ले जाके जमा करेंगे तो वो लोग भी आपका इसको इसी के माध्यम से वो लोग ऑनलाइन भी करेंगे, समझ रहे हैं ना। तो दोनों तरीका है, अब दोनों तरीके से क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। अब मेन बात आती है कि इसके साथ आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या बनवा के रख लेने हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। जब भी आपका यहाँ पे सर्वे होगा तो वो डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगा जा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका जो है खतियानी जमीन है, दादा परदादा आपके जो है आ, मतलब बोते थे, फिर आप बो रहे हैं, फिर उसको आप आपके नाम से अब होने वाला है, तो उसे खतियानी जमीन बोलते हैं, समझ रहे हैं ना। जो बाबा बाबा तरदादा परदादा के नाम से आपका जो है जमीन चलता हुआ, तो खतियानी एक बनता है, तो खतियानी आप बनवा लेंगे। खतियानी नहीं है तो, नहीं तो खतियानी है तो खतियानी आपका लगने वाला, उसका कॉपी लगेगा। अगर आपके पास जमीन का रसीद है तो आप रसीद भी दे सकते हैं प्रूफ के तौर पे। देखिए मेरा ये जमीन है और मेरे नाम से इस रसीद को काटा जाता है, मेरे दादा परदादा के नाम से जमीन, जमीन का रसीद कटता है, तो ऐसे भी आपका रसीद लग सकता है। केवाला, अगर कोई जमीन आप खरीदे हैं तो उसका केवाला जिसको बोलते हैं, रजिस्टर्ड डीड बोलते हैं या सेल डीड बोल सकते हैं, उसको रजिस्ट्री कॉपी बोल सकते हैं, वो आपका लगेगा। म्यूटेशन कॉपी भी लग सकता है। म्यूटेशन मतलब दाखिल खारिज का जो कॉपी होता है जिसमें आपका करेक्शन स्लिप जनरेट होता है, फिर रसीद कटता है, तो वो भी रसीद आप लगा सकते हैं। अगर कोर्ट के माध्यम से मान लीजिए आपका कोर्ट में कोई केस है, उससे आपका जमीन जो है पारित हुआ है, तो उस कोर्ट का जो है कॉपी आप क्या करेंगे, लगाएंगे। ये देखिए मेरे कोर्ट से भी ऑर्डर हो चुका है कि मेरा ये जमीन हो चुका है, तो उसका भी ऑर्डर आप लगा देंगे। अगर कोई दान में मिला जमीन है आपके पास तो दान पत्र भी आपको देना हो सकता है, ये डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। वसीयत में जमीन है तो उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो वसीयत वाला जमीन मतलब आपका जो है डॉक्यूमेंट्स आपका लगने वाला है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको जो है पहले से बनवा के रखने होंगे। जब भी आपका सर्वे स्टार्ट होगा तो आप जो है क्या कर सकते हैं, अपना जो है ये डॉक्यूमेंट्स सबमिट करेंगे वहां पे। इसका सबका फोटो कॉपी लगेगा। अगर मान लीजिए डॉक्यूमेंट्स में थोड़ा सा गड़बड़ी होती है तो आपसे ओरिजिनल भी मांगा जा सकता है, अधिकारी आपसे ओरिजिनल मांग सकता है, तो ये भी आपको लगा मतलब मांगे जा सकते हैं ओरिजिनल भी, हालांकि वो लोग लेंगे फोटो कॉपी ही। तो इसमें से जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है अकॉर्डिंग टू अलग अलग रैयत, वो आपको यहाँ पे जो है देना जरूरी होता है। अब हम आपको बताते हैं एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपके यहाँ जो है सर्वे चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इसको आप कैसे पता करेंगे। देखिए इसके लिए आपको आना होगा इसी वेबसाइट पे जहां से आप लोगों ने फॉर्म को भरा। होम पे हम आ जाते हैं एक बार, आप यहाँ देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, नीचे आएंगे, यहाँ पे बिहार विशेष सर्वेक्षण संबंधित सेवाएं, इस पे क्लिक करेंगे। ये देखिए अपने ग्राम शहर में विशेष सर्वेक्षण की स्थिति देखें, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ जिला चूज करेंगे और यहाँ पे आपको सर्कल चूज करना होगा और यहाँ मौजा का नाम चूज करना होगा, आपका गांव का नाम जो होता है किस गांव में आपका खेत है वो आप यहाँ पे चूज करेंगे, ठीक है ना। जो भी आपका गांव का नाम है यहाँ सारा का सारा गांव का नाम आएगा, ठीक। अब यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे ना, जो भी शिविर स्थल है उसको यहाँ बताया गया कि कहाँ शिविर लगने वाला है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। जैसे पंचायत सरकार भवन भोरे, मेरे एरिया में जो है यहाँ पे शिविर लग रहा है। अमीन का नाम क्या है, कौन वहां का सरकारी अमीन है जो आपके एरिया का सर्वेक्षण करेगा। अमीन का मोबाइल नंबर भी शो हो रहा है। कानूनगो का नाम, यहाँ पे कानूनगो का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कानूनगो जो है बहुत जो है इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे अदा करेगा, जो कि नक्शा वगैरह तैयार करेगा। तो कानूनगो का भी नाम यहाँ शो करेगा और कानूनगो का मोबाइल नंबर भी यहाँ पे शो हो रहा है। शिविर प्रभारी का नाम, शिविर प्रभारी जिससे मान लीजिए जो भी है वहां शिविर में जो भी बातें होगी, जो भी डॉक्यूमेंटेशन का काम होगा, वो सब वो लोग देखेंगे। तो शिविर प्रभारी का नाम शो कर रहा है और शिविर प्रभारी का मोबाइल नंबर भी शो कर रहा है। तो इस तरह से आप अपनी एरिया का, अपने जो है रकबा का, मौजा का जो है पता कर सकते हैं। उद्घोषणा मतलब क्या कार्य शुरू कर दिया गया है, मतलब सर्वे का काम शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ बता रहा उद्घोषणा कर दी गई है, समझ रहे ना। अब यहाँ पे ये जो भी चीजें हैं, जैसे कि खतियानी विवरणी, तेरी लेखन का काम, स्वघोषणा वंशावली जमा करना, खाना पूरी पर्चा वितरण, खाना पूरी पर्चा वितरण की तिथि, ये सब आने वाले जो है समय में ये सब धीरे धीरे अपडेट होगा। तो ये सब जो है आपका यहाँ पे आ जाएगा। अभी फिलहाल यहाँ कोई भी स्थिति डेट वगैरह नहीं दिया गया है। जहां डेट दिया गया वहां समझिए डेट स्टार्ट हो चुका है। तो उद्घोषणा कर दी गई है, सर्वेक्षण का काम इस एरिया में हो चुका है। आप अपने गांव का चेक करना चाहते हैं तो ऐसे ही आप क्या करेंगे, अपने गांव का जो है चेक कर सकते हैं। तो मैंने जो है तमाम जानकारी आप लोग को जो है इस वीडियो में दिया। आप ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, इसके अलावा आप जो है ऑफलाइन कैसे कर सकते हैं, इसके अलावा आपको जो है भाग कैसे लेना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाना है, कौन दो फॉर्म आपको लग रहे हैं सर्वेक्षण में भाग लेने के लिए। भाग लेना, पार्टिसिपेट करना बहुत ही जरूरी है। क्यों जरूरी है इसको भी मैंने बताया। और सर्वेक्षण क्यों हो रहा है, आपको क्यों करानी चाहिए। अगर आप कराएं या ना कराएं उससे कोई मतलब नहीं, आपका होगा ही होगा, समझ रहे हैं ना। भाग लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा, नहीं लेंगे तो थोड़ा सा आपको नुकसानी का सामना करना पड़ सकता है अगर गड़बड़ी हो जाती है तो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ भाग लेना बहुत ही जरूरी है सभी को। आप किसके ऊपर वीडियो पाना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिए। मैं अलग अलग भी अलग अलग वीडियो लेने लेकर आने की कोशिश करूंगा और मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो कानूनगो है या कोई जो है अमीन है या कोई ऐसे ऑथेंटिक मतलब अधिकारी है, उच्च अधिकारी है, जिनको मैं इंटरव्यू लेकर आऊं, एक क्वेश्चन सेशन चले, तो आप जितना भी क्वेश्चन है वो सारा जो है कमेंट बॉक्स में पूछ डालिए, ताकि हम वो क्वेश्चन जो है आने वाले जो हम पॉडकास्ट हम एक सोच रहे हैं लाने के लिए, तो उसमें हम पूछ सके। आने वाला वीडियो में पॉडकास्ट एक हम लाने की कोशिश करेंगे, उसमें हम पूछ सके और आपको प्रॉपर जानकारी जो है दे सके कि आप जो है किस प्रकार से सर्वेक्षण में भाग लें और किस चीजों का ध्यान रखें, किस चीजों का गलती नहीं करना है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में और भी डिटेल में हम चर्चा कर लेंगे। मैंने ओवरऑल जानकारी बता दिया कि कैसे फॉर्म को भरना है, ऑनलाइन कैसे करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं, ये मैंने ओवरऑल इस वीडियो में आप लोगों को पूरा अच्छे से बता दिया। और हाँ, अगर मान लीजिए कोई भाग नहीं लेता है तो क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। थोड़ा सा समस्या हो सकती है कि अगर उसका जमीन कम हो जाए या जो है उसका दूसरे नाम से जमीन चढ़ जाए तो ये दिक्कत हो सकती है, तो फिर उसका अलग प्रोसेस है, फिर आपको जो है ना, लेकिन उसमें भी आपको तीन मौका मिलेगा करेक्शन करने का। पार्टिसिपेट करेक्शन जो होता है, करेक्शन स्लिप मतलब उसका मतलब क्या बोलते हैं उसको, आपत्ति दर्ज करने का जो है आपको मौका मिलेगा, तीन तीन बार आपत्ति दर्ज होगा, तीन तीन बार जो है करेक्शन पब्लिकेशन होगा और उसमें किसी को आपत्ति होगा तो तीन बार तक आपत्ति दर्ज कर सकता है। मान लीजिए सर्वे हो गया, एक डाटा निकल गया कि देखिए ये सब जो जमीन यहाँ इसका है, यहाँ इसका है, फिर उस पे जो है आपत्ति आप लोग कर सकते हैं कि अगर आप देखें वेरीफाई किए कि नहीं यार यार इसका जमीन ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो मेरा जमीन है, इसका नाम चढ़ गया, यहाँ मेरा हिस्सा कम हो गया, तो आप आपत्ति दर्ज करेंगे, समझ रहे ना। और सभी कार्यालय में एक जो है ना एक ऑफिस बनाया गया जिसका नाम है बंदोबस्त कार्यालय, उसी कार्यालय से सारा निपटारा होने वाला है। वहां पे जो है ना कानूनगो रहेंगे, अमीन रहेंगे, तमाम जो है अधिकारी रहेंगे, सीओ के देखरेख में सारा चीज होने वाला है। तो ये सब जो है कार्यालय में बनाए गए हैं, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाला। अगर किसी को लग रहा है कि यहाँ पे समस्या है, कोई समस्या नहीं होने वाला। हाँ, डॉक्यूमेंट्स आप लोग को पहले से बनवा के रख लेनी है ताकि आप जो है दिखा सके कि ये मेरा देखिए जमीन है जिसका मैं डॉक्यूमेंट्स ये रखता हूँ, ये मैं रैयत हूँ, समझ रहे ना। तो ये सब डॉक्यूमेंट जो भी मैंने आपको बताया वो सब सब आपको जरूरी है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। वीडियो बहुत ही बड़ा लंबा हो चुका होगा मैं मानता हूं, लेकिन मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिए। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।